हाँ जी, सभी साथियों को प्यार भरा नमस्कार और उम्मीद और जोश यही होगा, सब साथी जो है बरकरार होंगे, बढ़िया तरीके से आप लोगों की जो है तैयारी जो है वो चल रही होगी। वाह जी वाह, खुद को स्क्रीन पे देख के मैं भी अजीब सा ही लग रहा हूँ, कैसा हूँ आज मैं बिना चश्मों के। तो आ, आज मैं जो है अपने जो गोगल्स जो है चश्मे जो है वो मैं घर पे ही भूल के आ गया, तो उसकी वजह से थोड़ा सा ऐसा हो रहा है। तो एक बार सभी के सभी साथी एक बार जुड़ जाओ और सारे के सारे जो है सेशन को एक बार जल्दी जल्दी से एक बार शेयर कर दो। फिर जो है हम लोग जो चर्चा का जो विषय जो होना था उसको हम लोग जो है साथीगण जो आगे बढ़ाने का कार्य करते हैं। जल्दी से जल्दी जो है एक बार सेशन को शेयर कर दो सभी के सभी साथी अपने बिहाफ पे, जल्दी जल्दी कर दीजिएगा। एक बार सभी के सभी जो साथी हैं एक बार सेशन को अच्छे तरीके से शेयर कर दो और फिर जो है हम लोग क्लासेस की जो है शुरुआत कर लेते हैं। कहाँ से हमने क्या क्या करना है, क्या क्या जो चीजें पढ़नी है, उन चीजों के आधारित जो है प्यारे बच्चे हम लोग बात कर लेंगे। चलिए करेंगे एक बार चीजों की शुरुआत। तो प्यारे बच्चे एक बार छोटी छोटी वो बातें जो आप लोगों तक बतानी है, पहुंचानी है, उन्हीं चीजों को थोड़ा सा मैं बढ़ाता हूं, फिर बैक टू बैक जो चीजें हमारा जो सेशन है उसके आधारित जो है हम लोग बातें करने वाले होंगे। वेरी गुड इवनिंग सभी साथियों को, जय श्री राम, राम राम सभी साथियों को। एक बार बच्चे सारे सारे शेयर भी कर दो और एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो है मैं आप लोगों तक तब तक साझा वाला कर लेता हूँ, ठीक है। तो हमारी जो सीरीज जो चली हुई थी उसी के साथ आगे बढ़ रहे हैं, let's play with the science, हम इसी के साथ बातें करने वाले थे। और आप लोग जानते हैं जो भी बच्चे जो पेड कोर्सेज से मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं, कि जो पेड क्लासेस चाहते हैं और चाहते हैं कि वो तो थ्योरी वाला सेक्शन को डीप वर्जन के साथ में मेरे साथ में पढ़ना चाहते हैं, वो बच्चे इनरोल कर सकते हैं रेलवे वाले बैच को, ठीक है, जो कि अभी हाल फिलहाल में छह सौ उनचास रुपए का तब मिलेगा जब आप कूपन कोड इस्तेमाल करेंगे और आप मेरा जो है सरनेम आप लोग यहां से पिक कर लेंगे प्यारे बच्चे, ठीक है जी। तो यहां से चीजें आप लोग देख लेना, बाकी जो है मैं आगे जो आगे जो प्रोसेस होता है उसको हम बढ़ाने का काम करते हैं। चलिए, कल जो है हमने बीस तक क्वेश्चन करवाए थे, आज जो है इक्कीसवां क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन के सामने है। प्यारे बच्चे जल्दी जल्दी से आंसर देने की कोशिश कीजिएगा, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। कह रहे हैं कि कोशिका भागों के संदर्भ में कोशिका द्रव क्या है, मतलब आप लोगों से पूछा जा रहा है साइटोप्लाज्म के बारे में। जल्दी से आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिएगा, एक बार मैं आप लोगों को बता देता हूं। आप लोग जानते हैं आप हमारे शरीर में कुछ कुछ होता है जिसे कहा जाता है एनिमल सेल। एक बार सारे के सारे बच्चे एक बार मुंह से बोल दो क्या, एनिमल सेल। भाई सेशन को शेयर करो सारे के सारे बच्चे, ऐसे काम थोड़ी ना चलेगा। क्या नाम देंगे बच्चे, एनिमल सेल। और बता देना मान के ये चलते हैं ये वाली सेल जो है हमारी एक एनिमल सेल है, ठीक है। एनिमल सेल जो है ना आपके पास में, इसकी जो आउटर मेम्ब्रेन जो होती है ना, जिसको हम लोग बाह्य झिल्ली कहेंगे आपके पास में, बाह्य झिल्ली जो है आपके पास में, इसे प्यारे बच्चे इसको कहा जाता है, क्या कहते हैं सर, इसे कहते हैं सेल मेम्ब्रेन।
इसे क्या नाम देंगे बच्चे मेरे साथी? इसे सेल मेम्ब्रेन कहेंगे। जबकि एनिमल सेल के अंदर ना, बीच के अंदर, बीच के अंदर, सेंटर के अंदर कुछ होता है जिसे हम लोग एक नाम देते हैं, जिसे कहा जाता है न्यूक्लियस, केंद्रक कहते हैं। तो जो बीच वाला जो भाग बच गया ना आपके पास में, ये वाला जो भाग, ये वाला भाग, इस भाग में क्या मिलेगा? तो प्यारे बच्चे लिक्विड मिलता है, और लिक्विड वाले भाग को ही हम लोग क्या नाम देते हैं? तो उसे कहा जाता है आपका साइटोप्लाज्म कहा जाता है। उसी को क्या नाम देते हैं प्यारे बच्चे? उसी को साइटोप्लाज्म या फिर साइटोप्लाज्मा के नाम से प्यारे बच्चे जाना जाता है। Very good morning, good evening, Ram Ram, सत श्री अकाल, सारे गुड गुड आ जाओ। चलो, तो हमने कहा कि कोशिका द्रव कहां होगा, क्या होगा, तो बता देना between the nucleus and the cell membrane. जो आपका जेली जैसा एक पदार्थ होता है, कैसा पदार्थ होता है बच्चे? इसका जेली जैसा पदार्थ जो आपको मिलेगा उसी को हम लोग क्या नाम देंगे? साइटोप्लाज्म के नाम से जानते हैं। बातें समझ में आ गई? तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका? थ्री हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ये रहा आप लोगों की स्क्रीन के सामने, जल्दी से जल्दी एक बार जो है सारे बच्चे आंसर कर दो। अरे बढ़िया तरीके से सेशन को शेयर करो यार, ऐसे मजा थोड़ी ना आएगा, जब तक शेयर नहीं करोगे क्या फायदा ऐसी चीजों का। उस बीमारी को पहचाने जो वायरस के कारण नहीं होती, मतलब वायरल डिजीज नहीं है ये हमारी, वायरल डिजीज नहीं है। तो मैंने कहा कि सर अगर देखा जाए ना आपके पास में क्या देखा जाए, इन्फ्लुएंजा तो वायरस से होता है ना, एड्स भी तो वायरस से होता है ना, डेंगू भी तो वायरस से होता है, परंतु अगर मैं टाइफाइड की बच्चे बात करूं, टाइफाइड हमारे पास में किससे होता है? तो प्यारे बच्चे बता देना ये बैक्टीरिया से होता है। आपसे पूछा गया था वायरस। बच्चे एक बार शब्दों को जरा समझना, और जो बच्चे मेरे से अभी जुड़े हुए हैं अपने नोट्सों पर भी ध्यान दे लेना और चीजों को जरा समझना। प्यारे बच्चे मैं अगर वायरस की आप लोगों से बातें करूं, वायरस जो है एक लैटिन भाषा का शब्द है। कौन सी भाषा का? लैटिन भाषा का। और लैटिन भाषा में एक वायरस का जो मतलब होता है उसे क्या कहा जाता है? जहर कहा जाता है। वायरस की प्यारे बच्चे एक व्यक्ति था जिसने खोज कर दी थी, जिस व्यक्ति का नाम होता है जिसे कहा जाता है इवानोस्की कहा जाता है। Who discovered the virus? Virus की खोज किसने की प्यारे बच्चे? इवानोस्की ने की थी। कहां से की थी? तो प्यारे बच्चे इसने की थी आपके पास में जब ये व्यक्ति रिसर्च कर रहा था तंबाकू की, क्या? तंबाकू की लीफ। जब तंबाकू की लीफ के ऊपर जब ये व्यक्ति रिसर्च कर रहा था तब हमारे पास में किसकी खोज हुई थी प्यारे बच्चे? वायरस की खोज हुई थी। बातें समझ में आ गई? अरे हाँ ना, जब तंबाकू की लीफ में क्या रिसर्च कर रहा था तो तंबाकू की लीफ में प्यारे बच्चे एक डिजीज हो जाती है, उस डिजीज का नाम होता है मोजेक। तो मोजेक रोग के ऊपर जब ये रिसर्च कर रहा था तब इसको पता चला कि भाई साहब एक वायरस भी होता है, और एक वायरस जो होता है ये बच्चे लिंक होता है, मतलब कड़ी होती है। किसके बीच की कड़ी होगी? लिविंग और नॉन लिविंग की, लिविंग एंड नॉन लिविंग। तो सजीव और निर्जीव के बीच की जो कड़ी होती है आपके पास में, उसी को हम लोग क्या नाम देंगे प्यारे बच्चे? उसी को हम लोग नाम देते हैं वायरस आपके पास में। बातें समझ में आ गई? अरे हाँ या ना? डन है क्या सब बच्चों का? आगे बढ़ जाता हूं प्यारे बच्चे, बहुत ही बढ़िया आपके पास में। प्रगति बेटा ने जो है बड़ा अच्छा आंसर दे दिया, मौज कर दी भाई। चलो अच्छा, मोजेक रोग जानते हो क्या? सरसों में भी हो जाता है।
प्यारे बच्चे सरसों में, सरसों की जो लीफ होती है, सरसों की लीफ में भी कौन सा रोग पाया जाता है? मोजेक रोग हो जाता है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है वो उसके आधारित हम लोग जो बातें हैं वो एक बार देख लेते हैं। एक जल शोधन विधि है जो वाष्प के रूप में शुद्ध जल को एकत्रित करने के लिए ऊष्मा का उपयोग करती है। बच्चे एक बार जल्दी से बता दो, प्योरिफिकेशन से रिलेटेड ये क्वेश्चन है आप लोगों का, जल्दी जल्दी से बता दो। देखो मान के चलो हमने कहा कि हमारे पास में दो गिलास थे, एक गिलास ये था और एक गिलास प्यारे बच्चे ये था। इस वाले गिलास में हमने क्या डाल रखा था सर? पानी डाल रखा था। और इस वाले गिलास के अंदर प्यारे बच्चे हमने क्या डाल रखा था? इस गिलास के अंदर अल्कोहल को हमने ऐड कर रखा था, ठीक है। इन दोनों के मिश्रण से, इन दोनों के मिश्रण से हमने एक और गिलास बना दिया और ये गिलास बना दिया जिसके अंदर प्यारे बच्चे अल्कोहल और प्लस में आप लोगों का क्या था? पानी था प्यारे बच्चे, ठीक है। ये दोनों का दोनों मिश्रण था, ठीक है। अब जैसे इन दोनों मिश्रण को अगर हमें अलग करना है प्यारे बच्चे, मतलब पानी को अलग और शराब को अलग करना है, तो किस विधि के द्वारा अलग किया जा सकता है, यही आप लोगों से प्यारे साथीगण क्वेश्चन पूछा गया था। तो उस विधि को हम लोग क्या कहते हैं, तो प्यारे बच्चे बता देना, उस विधि को कहा जाता है आसवन विधि। आसवन विधि के द्वारा दो लिक्विड को आप लोग क्या कर सकते हो, हीट कर कर आप लोग उनको अलग अलग कर सकते हो। ये बातें सारे के सारे बच्चे ना याद रखने की कोशिश करना। चलो अगला क्वेश्चन ये रहा आप लोगों की स्क्रीन के सामने, जल्दी जल्दी से आप लोग इसका राइट आंसर बता दो क्या बनेगा। एक बार इसका सभी के सभी बच्चे जो है राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिएगा और सारे सारे के सारे बच्चे जो है सेशन को एक बार लाइक जरूर कर ले बच्चे। पता नहीं आप में से क्यों इतने जो बच्चे हैं वो इतने कम कनेक्टेड है, जबकि इतना बेहतरीन कंटेंट के साथ में मैं आप लोगों के साथ में काम कर रहा हूँ। पता नहीं कहाँ पे आप लोग जो है आप लोग अपना कार्य कर रहे हैं, पता ही नहीं चल रहा। क्या आप लोगों की जो तैयारी है बच्चे वो अच्छे किस्म से चल रही नहीं चल रही, मैं कुछ कह नहीं पा रहा, परंतु मैं बहुत ही जल्द आप लोगों से ना लाइव रूबरू होने की भी मैं कोशिश करूंगा, ताकि आप लोगों के जो कमेंट है वो बातचीत के माध्यम से मैं आप लोगों की चीज़ें सुन भी सकूँ और चीज़ों के अंदर जो है इंप्रूवमेंट करने का हम लोग प्रयास भी कर सकें। चलिए बच्चे, कह रहा है कि निम्नलिखित में मानव जठर ग्रंथियों में उपस्थित होता है। मानव जठर आप लोग जानते हैं ना, हमारा स्टमक होता है, अरे हाँ या ना, स्टमक को ही तो प्यारे बच्चे आमाशय कहा जाता है, आमाशय कहते हैं। आमाशय में प्यारे बच्चे ग्लैंड्स पाई जाते हैं। उस ग्लैंड्स का नाम क्या होता है, तो जिसे कहा जाता है क्या, उसे ग्लैंड्स को कहते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड्स, गैस्ट्रिक ग्लैंड्स के नाम से जानते हैं। ये जो बच्चे गैस्ट्रिक ग्लैंड्स जो होती है ना, इसके अंदर क्या क्या पाया जाता है ये आप लोगों से पूछा गया है, और सारे के सारे बच्चे हैं ना ये चीजें थोड़ा सा समझने की कोशिश करना बच्चे, ध्यान देना। क्या इसके अंदर श्लेष्मा ग्रीवा कोशिकाएं पाई जाती? बिल्कुल पाई जाती बच्चे, यही तो हमारे आमाशय की सुरक्षा करता है। ये बच्चे ध्यान देना।
पेटिक भी पाया जाता, बिल्कुल पाया जाता आपके पास में। भीतिया मतलब इसकी वोल भी पाई जाती है जिसको ऑक्सीनेटिक कहा जाता है। ये सारी की सारी चीजें बच्चे आपके पास में किस में पाई जाती है, तो प्यारे बच्चे बता देना ये गैस्ट्रिक ग्लैंड्स में पाई जाती है, जिसका संबंध किससे होगा, तो बच्चे बता देना आमाशय। और आमाशय शरीर की कौन सी साइड में होगा, तो आप लोग बता देना ये हमारे शरीर के लेफ्ट साइड में होगा। सारे के सारे बच्चे समझने का प्रयत्न करना। अगला क्वेश्चन जो है ये रहा आप लोगों की स्क्रीन के सामने, कोशिका के किस भाग में ग्लाइकोप्रोटीन का निर्माण किया जाता है? किस भाग में ग्लाइकोप्रोटीन का निर्माण होगा? प्यारे बच्चे ये आप लोगों से पूछ लिया है। ग्लाइकोप्रोटीन की बच्चे बात की जाए तो आप लोगों ने सुना होगा एंटीजन और एंटीबॉडीज, इन दोनों के अंदर बच्चे प्रोटीन पाया जाता है, जिस प्रोटीन को हम लोग क्या नाम देते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन कहेंगे। क्या उसका निर्माण जो है रिक्तिकाएं करेंगी, गोल्जी काय करेगा, लाइसोसोम करेगा या माइटोकॉन्ड्रिया? माइटोकॉन्ड्रिया बच्चे किसी भी प्रकार के प्रोटीन का निर्माण नहीं करता, याद रख लेना, ठीक है। वैक्यूल्स जो है ये हमारे शरीर के अंदर है ना, जो हमारी कोशिकाएं होती है उसमें जल और लवण का अगर बैलेंस अगर कोई बनाए रखते प्यारे बच्चे, वो आपका वैक्यूल्स ही होता है। अगर प्यारे साथी अगर मैं गोल्गी बॉडी की बात करता हूं, गोल्जी काय की अगर साथीगण यहाँ पे बात की जाए तो आप लोग जानते हैं ना गोल्जी काय को जितने भी सेल ऑर्गन होते हैं, सेल ऑर्गन प्यारे बच्चे बता देना है ना, सेल सेल ऑर्गन की अगर किसी को मां कहा जाता है, किसी को मां कहा जाता है, वो गोल्गी बॉडी ही होता है, ठीक है। अगर आप लोग बातें करें स्पर्म्स की, स्पर्म्स स्पर्म्स के अंदर होता है एक्रोसोम। एक्रोसोम कौन होता है ये भी बात समझ लेना। मान के चलो ये हमारे पास में एक शुक्राणु है बच्चे, शुक्राणु का जो आगे का हेड जो होता है ना उसी को क्या कहते हैं, एक्रोसोम। या फिर आपने अंडा देखा होगा, एग देखा होगा, यस और नो, एग के अंदर योक देखा होगा, योक का मतलब अंडे के अंदर वाला पीले कलर वाला भाग। अगर एक्रोसोम और इन दोनों के निर्माण की बच्चे बात की जाए, फॉर्मेशन की बात की जाए, इन दोनों के निर्माण की बात की जाए, फॉर्मेशन की बात की जाए, तो पहले बच्चे बता देना कौन करता है, गोल्गी बॉडीज करता है। जिसकी खोज की अगर बच्चे बात की जाए, जिसकी खोज किसने की थी, जिसकी खोज करने वाला एक व्यक्ति है जिसे कहते हैं कैमिलो गोल्जी कहा जाता है। क्या नाम देंगे प्यारे साथी, उसे कैमिलो गोल्जी के नाम से जाना जाता है। सारे के सारे बच्चे जो है आप लोग याद रखने की कोशिश कर लेना, बातें समझ में आ गई। अगला क्वेश्चन जो है आप लोगों के स्क्रीन के सामने ये रहा, जल्दी से जल्दी जो है आंसर बताने का प्रयत्न करना सारे के सारे बच्चे, ठीक है। अगर किसी भी प्रकार की कोई भी साथी को अगर कोई भी कमी लग रही है तो प्यारे बच्चे आप बता सकते हैं, सजेस्ट कर सकते हैं। जो बच्चे हैं इतने कम कनेक्टेड क्यों हैं, उसका रीजन क्या है, तो आप लोग मुझसे बता सकते हैं। चलिए, निम्न में से कौन सा हरी शैवाल का उदाहरण है? प्यारे बच्चे आप में से जल्दी से बता दीजिए। अगर मैं आपसे कहूं रेड एल्गी किसे कहा जाता है, रेड एल्गी मतलब लाल शैवाल के नाम से अगर कोई जाना जाता है, प्यारे बच्चे लाल शैवाल, लाल शैवाल कौन है, तो उसे नाम दिया जाता है ट्राइकोडेस्मियम।
इरिथ्रियम। लाल शैवाल इरिथ्रियम, ट्राइकोडेस्मम इरिथ्रियम को कहा जाता है, याद रखना। अगर तुमसे कह देना समुद्र का पानी लाल दिखाई देता है किस शैवाल के कारण बच्चे, इसके कारण। अगर तुमसे कह दे प्यारे बच्चे रेड वेव बनती है, समुद्र के पानी में लाल तरंग बनती है, किसके कारण बनती है, तो प्यारे बच्चे बता देना वो बनती है फंगस के कारण। मैं प्यारे साथी वही क्वेश्चन आप लोगों को यहां पे करवा रहा हूं जो क्वेश्चन अभी तक बने हैं और जिनकी बनने की संभावना है। ये वाला क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है सीजीएल 2017 के अंदर, आपका रेड एल्गी से क्वेश्चन पूछा गया था। और प्यारे बच्चे ये वाला क्वेश्चन आप लोगों से रेलवे में पूछा गया था। हरी शैवाल का उदाहरण क्या है, तो बच्चे बता देना उसे कहा जाता है क्लाइडोमोनास। आपके पास में क्या नाम देंगे, क्लाइडोमोनास। एक बात है, एक क्वेश्चन आप लोगों के नाम प्यारे बच्चे, अगर एल्गी है, एल्गी की प्यारे बच्चे अगर आप स्टडी करना चाहते हो तो उसे क्या नाम दिया जाता है, तो प्यारे साथी बता देना उसे कहते हैं फाइकोलॉजी। अगर हमारे नेचर की बातें करें, नेचर का मेन प्रोड्यूसर किसे कहा जाता है, main producer, main producer of nature, इस प्रकृति का मेन प्रोड्यूसर किसे कहा जाता है, तो बच्चे बता देना उसे हम लोग फाइकोलॉजी के नाम से ही जानते हैं। बहुत ही शानदार प्यारे बच्चे, इतनी बातें समझ गए होंगे, है ना। जो लेमिनेरिया जो होता है ना बच्चे, इसके अंदर पाई जाती नमक की मात्रा, इसके अंदर NaCl मिलेगा, इसके अंदर क्या मिलेगा प्यारे बच्चे, नमक। और नमक का जो यूज किया जाता है वो किसके लिए यूज किया जाता है, घेंगा के इलाज में। घेंगा गोइटर को कहते हैं। तो गोइटर के इलाज में किस प्रकार की एल्गी का प्रयोग किया जाता है प्यारे बच्चे, लेमिनेरिया का प्रयोग किया जाता है। ये सारे के सारे जो व्यक्ति है याद रखने की कोशिश करना। बच्चे एक बार मैं आपका क्वेश्चन पढ़ लेता हूं। विष्णु जी ने कहा है मैं आईटीआई सेकंड ईयर में हूं सर, मैं फॉर्म भर सकता हूं क्या? प्यारे बच्चे आप एक बार थोड़ा सा ना कमेंट थोड़ा सा ढका हुआ है कुछ, है ना, प्रॉपरली एक दो कमेंट हो आएंगे तो फिर मैं आपका कमेंट जो देख के प्यारे बच्चे इसका मैं रिस्पॉन्स करने की कोशिश करूंगा। इस बात का है ना, ये बात का मैं विश्वास दिला रहा हूं, ये वादा ही कर रहा हूं कि आप ना इस बात को रिकॉर्डिंग कर रहे हो तो सारे के सारे बच्चे है ना मेरे से जुड़े हुए हैं। साइंस के अंदर ना तुम्हारा सिंगल क्वेश्चन गलत नहीं होने दूंगा बच्चे, ये हवा हवाई बातें नहीं कर रहा हूं, ये आप लोगों से ट्रुथ वाली बात कर रहा हूं। आपका साइंस के अंदर क्वेश्चन गलत नहीं होने दूंगा, ठीक है। बस ये है कि सबसे बड़ी बात ये होती है बच्चे, भरोसा सबसे बड़ी चीज होती है। आपको सबसे पहली बात है कि आपको भरोसा करना पड़ेगा, आपको विश्वास रखना पड़ेगा, ठीक है। इतना बात का ये वादा है, आपका गलत क्वेश्चन नहीं होने दूंगा, ये वादा रहेगा मेरा हमेशा आप लोगों के साथ में। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता हूं प्यारे बच्चे। अगला क्वेश्चन जो है वो ये रहा आप लोगों की स्क्रीन के सामने। निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण जो है, एक ऐसा उपकरण है आपका, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो समुद्र की गहराई को मापने में इस्तेमाल किया जाता है। प्यारे बच्चे एक बार जल्दी से आप लोग आंसर देने की कोशिश करो। एनीमोमीटर है आपका, अल्टीमीटर है, फैदोमीटर है या फिर बैरोमीटर है। मैं भी देख लेता हूं कि आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं जो इसका राइट आंसर जो दे सकते हैं। जल्दी से एक बार प्यारे बच्चे राइट आंसर देने का प्रयत्न कीजिएगा।
क्या आंसर बनेगा भाई? अगर इस क्वेश्चन की बच्चे बात की जाए, समुद्र की गहराई को मापने का अगर कोई काम करता है प्यारे बच्चे, उसका एक ही नाम होगा, उसे हम लोग क्या कहते हैं प्यारे बच्चे, उसे फैदोमीटर कहते हैं। फैदोमीटर का जो प्रयोग या फिर यूज जो किया जाता है, बहुत ही बढ़िया आपके पास है ना। फैदोमीटर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है प्यारे बच्चे, तो समुद्र की गहराई को मापने के लिए किया जाता है। हाँ बच्चे आप भर सकते हो, विष्णु जी आप परेशान ना हो। चलो अगला क्वेश्चन ये रहा आप लोगों की स्क्रीन के सामने। चलिए क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट भी है, बढ़िया सा आपके पास में। Fill in the blank is a non prescription drug used for relief from acid indigestion and the heartburn. मतलब अगर आपको इंडाइजेशन एसिड हो रहा है, मतलब पेट में अगर तुम्हारे एसिडिटी हो रही है प्यारे बच्चे, ठीक है, और आप लोगों के हार्ट बर्न मतलब आपके दिल में अगर प्यारे बच्चे जलन हो रही है, दिल में जलन तो काफियों की हो रही होगी है ना, इनके लिए जो आपके पास में इनमें से कौन सी ड्रग का आप लोग जो है आप इस्तेमाल करते हो राहत के लिए, मतलब आपको रिलीफ मिलेगा, आप लोग किसका इस्तेमाल करते हो बच्चे एक बार जल्दी से बता दो। सर आप जो भी बोल रहे हो वो सौ परसेंट सही है ना? नो डाउट, सल्यूट है आप, thank you so much प्यारे बच्चे। बस आप लोगों का ये जो प्यार है, आ, आनंद छोटे भाई, ये प्यार जो है ना, इस प्यार के लिए मैं भगवान कसम खा रहा हूँ, इससे बड़ा तो कुछ भी नहीं है आपके पास में, ठीक है। मेरे को अगर दिन रात से भी ज्यादा अगर मेहनत करनी पड़ रही है ना, अगर मैं और भी करनी पड़ेगी तो मैं करने के लिए हमेशा तैयार रहूंगा प्यारे बच्चे। बस इस बात का हमेशा ये विश्वास दिला रहा हूँ, सौ प्रतिशत से भी ऊपर विश्वास दिला रहा हूँ कि आपका जो भी मैं पढ़ाऊंगा ना वो ही कंटेंट आपके ना, आपका जिस दिन पेपर से निकलोगे ना उस दिन मेरे से बात कर लेना, मैं अपना फोन नंबर दे दूंगा, उस दिन फोन कर देना, कॉल कर देना, बाहर निकलती है कि बड़े भाई जो आपने पढ़ाया ना ये चीज़ है और ये चीज़ नहीं आई, उस दिन आप लोग मेरे से बता देना। परंतु इस बात का शत प्रतिशत मैं विश्वास दिला रहा हूँ, आपको जो पढ़ा दिया ना क्वेश्चन बाहर नहीं जाने दूंगा आपका। <laughs> बहुत बहुत स्वागत है सभी साथियों का, प्यार भरा स्वागत है। स्टडीज ऑन अरविंद जी आपका भी स्वागत है, आ जाइए। चलिए आपसे पूछ रहा था ऐसा कौन सा है भाई, अगर पेट में एसिडिटी हो जाए, अगर तुम्हारे सीने में दिल में जलन हो जाए तो आप लोग किसका प्रयोग करेंगे? तो प्यारे बच्चे बता देना आप लोग किसका यूज करते हैं, कौन सी ड्रग्स का इस्तेमाल करेंगे, तो उसे कहेंगे कैल्शियम कार्बोनेट। एक बार सारे के सारे बच्चे बोल दो कैल्शियम कार्बोनेट। प्यारे बच्चे अगर आप में से एक बच्चे ने पूछा कि सर पीडीएफ कहां मिलेगा, पीडीएफ है ना बच्चे, आप टेलीग्राम पे चले जाना, ठीक है। मैं एक बार अभी अभी बता रहा हूं, फिर मेरे को पढ़ाने से मतलब रहेगा प्यारे बच्चे, फिर मैं पढ़ाऊंगा। टेलीग्राम पे आप लोग चले जाना, ठीक है। टेलीग्राम पे आपको सर्च करना पड़ेगा प्यारे बच्चे साइंस बाई, और आपके बड़े भाई का नाम है Lalit Rajput, तो आप इस नाम के साथ में आप सर्च करना और साथ में टेक्स्ट बुक लगा देना, आपको वीडियोस और आपका जो भी कंटेंट रहा करेगा वो आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा। बच्चे एक बार चीज और समझना, अगर आपने अंडे की बातें की हो अपने पास में, आपने संगमरमर की बातें की हो, संगमरमर की बातें की हो, या फिर चौक की बातें की हो, इनका आउटर लेयर भी प्यारे बच्चों किससे बना होता है, तो सारे के सारे बच्चे बता देना, इनका आउटर लेयर भी कैल्शियम कार्बोनेट से बना है।
किससे बना है? कैल्शियम कार्बोनेट से बना होता है। ये बात सारे के सारे याद रख लेना प्यारे बच्चे आपके पास में, ठीक है बच्चे, याद रख लोगे। अच्छा एक क्वेश्चन है ना, पिछली बार आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा गया था, आप एक बार आंसर जरूर करना प्यारे बच्चे। आंसर आप लोगों से ये है, इसका आंसर तो आप लोगों को पता चल गया होगा। कच्चा अंडा जो होता है ना प्यारे बच्चे, कच्चा अंडा, कच्चा अंडा जो होता है ना, उसमें कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? मेरे को अभी अभी ये है ना क्वेश्चन याद आया, आज मैंने सुबह ही देखा था, रेलवे के अंदर पूछा हुआ था कि कच्चे अंडे के अंदर प्यारे सच्चे साथी कौन सा प्रोटीन पाया जाता है। एक बार जल्दी जल्दी से बता दो, कच्चे अंडे के अंदर कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? प्यारे बच्चे मैं ही बता देता हूं, उसे कहा जाता है आपके पास में एविडीन कहते हैं। तो आपसे पूछा गया था एविडीन का, एविडीन प्रोटीन का संबंध है ना वो किससे है, तो आपके पास में कच्चा अंडे से संबंध रहेगा। ये बातें याद रख लेना। और एक चीज बता देता हूं, जो लोग कच्चे अंडे खाते हैं ना, उन व्यक्तियों के अंदर है ना बच्चे, उन व्यक्तियों के अंदर जो इनका सेवन करते हैं भोजन के रूप में, उन व्यक्तियों में विटामिन बी सेवन, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, बायोटीन कहते हैं आपके पास में, ठीक है। बायोटीन की क्या हो जाती है प्यारे बच्चे बता देना, कमी हो जाती है। कच्चे अंडे खाने वाले में किस विटामिन की कमी हो जाती है, तो विटामिन बी सेवन की कमी हो जाती है। ये बात भी आप लोग याद रख लेना, ठीक है बच्चे। अगला क्वेश्चन प्यारे छोटे भाइयों के लिए ये रहा, ये वाले क्वेश्चन का तो देखते आंसर दे देना प्यारे बच्चे, है ना। हाँ जी बच्चे, कैल्शियम कार्बोनेट का प्यारे बच्चे सी ए सी ओ थ्री याद रख लेना, है ना। चलो अब इसका राइट आंसर बता दो सारे के सारे प्यारे बच्चे, है ना। एविडीन, हाँ एविडीन जो है ना एक जो है मेडिसिन का भी नाम होता है। बहुत बढ़िया बताया प्रगति बच्चे ने, बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे बच्चे, है ना। जल्दी से बताओ, देखो आपसे पूछा गया था इनमें से करेक्ट मेथड जो है ना बच्चे वो पूछा गया है। सारे के सारे बच्चे बता दो, क्या वर्क को सॉरी जो वर्क की जो यूनिट होती है वो जूल होती है, बोला ये बात तो सही है ना बच्चे। और करंट को किसमें मापते हैं सर, एम्पियर में। और हीट को किसमें मापते हैं, क्या वाट में मापते हैं बच्चे, ये गलत बात है ना। हीट को किसमें मापा जाता है, जूल में ही मापा जाता है। जबकि अगर बच्चे मैं अगर आपसे पावर की बच्चे बात करूं तो पावर को किसमें मापा जाता है बच्चे, एक तो वाट में या फिर आप कहते हैं हॉर्स पावर में मापा जाता है। हॉर्स पावर को हिंदी के अंदर कहा जाता है अश्व शक्ति। क्या कहते हैं, अश्व शक्ति के नाम से जानते हैं। यस और नो, बोला हाँ जी हाँ। और बच्चे आप ये भी तो जानते होंगे ना, एक अश्व शक्ति वन हॉर्स पावर बराबर होता है किसके, 746 वाट के बच्चे बराबर होता है। सारे के सारे बच्चे ने इस बात को भी याद रखने का कोशिश करना प्यारे बच्चे। इतनी बातें समझ में आ गई, ऐसे आप लोग आंसर दोगे ना भाई मजे आ जाएंगे, भगवान कसम आपका सिलेक्शन कोई रोक ही नहीं सकता आपके पास में, ठीक है बच्चे। चलो जल्दी जल्दी से एक बार इसका आंसर और बता दो। प्रकाशिकी में दो संपर्क करने वाले पदार्थों, मतलब कोई भी दो पदार्थ है और प्रत्येक के अपवर्तनांक के बीच सीमा, मतलब मान के चलो कोई भी चीजें है, दो मटेरियल है, इनका अपवर्तनांक अलग अलग होगा, मतलब अपवर्तनांक को कहते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इसका अलग रहेगा और इसका अलग रहेगा आपके पास में, ठीक है। अलगाव के सतह को पार करने पर प्रकाश की किरण द्वारा लिए गए, हाँ देखो अब आपके पास में क्या होता है, पहले प्यारे बच्चे एक मीडियम ये है, दूसरा मीडियम ये है, ठीक है। जब भी रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगी, एक मीडियम से मान के चलो यहाँ पे हवा है आपके पास में और दूसरे मीडियम में आपके पास में क्या है, पानी। जब भी रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगी तो वह ओरिजिनल पाथ पे जानी चाहिए थी, परंतु नहीं जाती, क्यों? क्योंकि वह विचलित हो जाती है, उसका पाथ चेंज हो जाता है, ठीक है। जैसे ही पाथ चेंज होता है ना, इसी को हमारे पास में क्या कहते हैं, तो प्यारे बच्चे इसे कहते हैं रिफ्रैक्शन। क्या नाम देंगे प्यारे बच्चे? रिफ्रैक्शन नाम देंगे, ठीक है। और ये रिफ्रैक्शन जो है ना आपके पास में, इसका संबंध किससे होगा, तो प्यारे बच्चे बता देना, इसका संबंध जो है उसे कहा जाता है स्नेल्स लॉ। अरे बच्चे क्या नाम देंगे? Snell's law. और स्नेल्स लॉ का जो फॉर्मूला होता है वो होता है म्यू इज इक्वल टू क्या होगा, साइन आई अपॉन में प्यारे बच्चे क्या नाम दे देंगे आपका, तो इसे कहेंगे साइन are आपके पास में, ठीक है। ये फॉर्मूला होता है प्यारे बच्चे स्नेल्स लॉ का आपके पास में, ठीक है। तो जब भी कोई भी रे आपके पास में जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो वह अपने ओरिजिनल पाथ से विचलित हो जाती है, डाइवर्ट हो जाती है, या तो टुवर्ड्स the normal या फिर अवे फ्रॉम the normal होती है। बातें समझ में आ गई? अरे हाँ या ना, जब भी रेयरर से डेंसर में जाएगी तो टुवर्ड्स द नॉर्मल, डेंसर से रेयरर में जाएगी तो अवे फ्रॉम द नॉर्मल होती है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं प्यारे बच्चे, इसी को हम लोग रिफ्रैक्शन कहते हैं। और इस फॉर्मूला या फिर इस लॉ को, इस नियम को क्या कहते हैं, स्नेल्स लॉ कहते हैं। बातें समझ में आ गई? अगला क्वेश्चन प्यारे साथी ये रहा आपके नाम। चलो जल्दी से बता दो क्या रहेगा इसका आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर तो बच्चे देखते ही दे दो आपके पास में, ठीक है। सारे के सारे बच्चे ना एक्टिव हो जाओ भाई और आंसर बता दो सारे के सारे। और सेशन को लाइक जरूर कर लेना, ये अपनी तो क्लास है, किसी और की क्लास थोड़ी ना है। निम्नलिखित विकल्पों में से द्रव्यमान ऊर्जा का तुल्यता का सही सूत्र क्या है? Select the correct formula of mass and energy equivalence from the following options. क्या रहेगा प्यारे बच्चे, जल्दी जल्दी से बता दो इसका राइट आंसर क्या रहेगा। ए ए ए या बी बी बी, जल्दी से बताओ सारे के सारे बच्चे। मयंक जी ने बता दिया सी, आप विष्णु छोटे भाई ने बता दिया, मयंक जी फिर से, वाह जी वाह, वाह जी वाह, गोविंद जी, अभी जी, बहुत ही बढ़िया। सभी बच्चों का दिल से स्वागत इस क्वेश्चन के लिए, अभिनंदन है, बहुत ही बढ़िया, अच्छा लगा मुझे, सब बच्चों को पता था ना। इसे बच्चे है ना अपने पास में, जिसने भी बच्चे ने दिया है, इसे लॉ ऑफ रिलेटिविटी कहते हैं, इसे लॉ ऑफ रिलेटिविटी कहते हैं, मतलब इसे सापेक्षता का नियम कहा जाता है।
सापेक्षता का नियम अगर किसी को कहते हैं ना तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, E is equal to M C square. ये किसने दिया था बच्चे? ये लगभग 1905 के अंदर किसने दिया था? एल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था। किसने दिया था बच्चे? एल्बर्ट आइंस्टीन ने। एल्बर्ट आइंस्टीन ने क्या दिया था? E is equal to M C square आपके पास में, जिसमें E का मतलब क्या होता है बच्चे? E का मतलब होता है आपके पास में एनर्जी, एनर्जी, और M का मतलब क्या होगा प्यारे बच्चे? M का मतलब होता है आपके पास में मास, और C का मतलब क्या होता है? वेलोसिटी ऑफ लाइट। अच्छा एक बात याद जानते हो क्या, वेलोसिटी ऑफ लाइट, ये वाला फॉर्मूला देने के बाद ही एल्बर्ट आइंस्टीन को मॉडर्न फादर ऑफ फिजिक्स कहा जाता है। फिजिक्स के आधुनिक पिता अगर किसी को कहा जाता है प्यारे बच्चे बता देना, वो एल्बर्ट आइंस्टीन को ही कहा जाता है। क्लासिकल के पिता किसे कहा जाता है? वो न्यूटन को कहा जाता है, ये याद रख लेना। इसका मतलब हमें क्वेश्चन देखा नहीं था, आ, बस ये पता था कि ये आइंस्टीन ने दिया था। हाँ प्यारे बच्चे ये आइंस्टीन ने दिया था। फिजिक्स है ना बच्चे, देखो दो प्रकार की, या तो क्लासिकल फिजिक्स मतलब पुराने वाली, या फिर नए वाले फिजिक्स। पुराने वाली जो फिजिक्स के पापा हैं उसको न्यूटन कहा जाता है, नए वाले फिजिक्स के जो पापा हैं उसको क्या कहा जाता है आपके पास में, तो उसका नाम है एल्बर्ट आइंस्टीन। ये ये समझ लो 1900 से पहले की फिजिक्स न्यूटन के द्वारा, उसके पिता न्यूटन को कहेंगे, 1900 के बाद के जो फिजिक्स रहेगी प्यारे बच्चे उसके पिता क्या कहेंगे, एल्बर्ट आइंस्टीन कहेंगे। इतनी बातें अगर सभी साथियों को अगर पसंद आई तो प्यारे बच्चे मैं आगे चलने का प्रयत्न करता हूं, और आप सभी इतने संख्या में मेरे साथ में आज जुड़े तो मेरा दिल सच बताऊं गदगद करने लगा, मजा आ गया आज तो सभी साथियों के साथ जुड़ के। चलिए अगला क्वेश्चन प्यारे बच्चे, क्वेश्चन है ना बच्चे थोड़ा सा फोकस करना, ये वाला क्वेश्चन है ना काफी जगह पूछा गया है, अभी जीडी में भी ये क्वेश्चन आया था, सीजीएल में भी आया है, रेलवे में भी आया है। तो बच्चे एक बार जल्दी जल्दी से इसका आंसर बता दो कि what is the function of microvilli आपके पास में। माइक्रोविली जो है आपके पास में, माइक्रोविली का आपसे फंक्शन के बारे में पूछा गया है कि what is the function of microvilli, क्या इसका फंक्शन होता है। तो प्यारे बच्चे इसमें अगर आपको कुछ याद हो रहा है, नहीं हो रहा, डजंट मैटर, परंतु एक शब्द आपको याद रखना पड़ेगा प्यारे छोटे भाई, उसको शब्द क्या है, विली आपके पास में, ठीक है। क्वेश्चन इसी से पूछा गया था, किसके अंदर, एसएससी जीडी के अंदर पूछा गया था कि विली का संबंध किससे पाया जाता है, तो बच्चे आपका स्मॉल इंटेस्टाइन से पाया जाता है। बच्चे ध्यान देना, अगर आपसे विली के बारे में पूछता है, विली, विली किसमें पाया जाता है, तो बच्चे बता देना ये स्मॉल इंटेस्टाइन में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? Small intestine. स्मॉल इंटेस्टाइन को छोटी आंत कहा जाता है, ठीक है। अगर मैं विली की बातें करूं ना तो देखो जैसे मेरी ये फिंगर्स है ना बच्चे, ये फिंगर्स की जैसे संरचना आपके पास में किसकी पाई जाती है, वो विली की ही पाई जाती है। और विली के अंदर जो होता है ना आपके पास में, यहाँ पे फूड स्टोर होता है, फूड स्टोर होता है, फूड स्टोर या फिर फूड एब्जॉर्ब अगर कहीं पे होता है, एब्जॉर्ब को अवशोषित कहते हैं बच्चे। अगर भोजन अवशोषित अगर कहीं पे होता है तो वो छोटी आंत के अंदर होगा, और कौन से भाग में होगा प्यारे बच्चे, विली के अंदर होगा। बातें समझ में आई? छोटी आंत के है ना बच्चे, स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन पार्ट होते हैं। सबसे पहला जो पार्ट होता है ना उसे कहते हैं ड्यूडेनम के नाम से जाना जाता है, जिसे हिंदी में प्यारे बच्चे ग्रहणी कहते हैं, याद रख लोगे। दूसरा जो भाग होता है आपके पास में, पहला वाला भाग ये है, दूसरा जो भाग होगा आपके पास में उसे कहा जाता है जेजुनम के नाम से जाना जाता है प्यारे बच्चे। और जेजुनम आपका, जेजुनम जो है आपके पास में, ये छोटी आंत का सबसे बड़ा भाग होता है। तीसरा जो भाग होता है उसे कहा जाता है इलियम। क्या नाम देंगे प्यारे बच्चे? उसे इलियम के नाम से जाना जाता है। इतनी बातें अगर सभी साथियों को समझ में आ गई तो बहुत ही बढ़िया बात है बच्चे आपके पास में। अच्छा, मयंक जी ने तुक्का मार दिया, शायद नो बच्चे तुक्का नहीं मारना। ये छोटी आंत का एक भाग होता है। अगर इसकी संरचना पूछ लेता कई बार आप लोगों से ना, इसकी संरचना मतलब इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो प्यारे बच्चे बता देना ना, अंगुली नुमा संरचना होती है। उंगली नुमा संरचना किसकी पाई जाती है? आपका विली की पाई जाती है। याद रख लोगे सभी के सभी बच्चे, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ जाते हैं बच्चे। लो जी बता दो, निम्नलिखित विकल्पों में से लिपिड के संश्लेषण के लिए एक निर्माण स्थान की पहचान कीजिए, ये आपसे पूछा गया है। तुक्का नहीं मारना मेरे साथियों, है ना, आंसर बताना जल्दी जल्दी से, बता दो क्या बनेगा। देखो ये तो बनेगा नहीं आपके पास में, क्योंकि वसा का इन दोनों के साथ में कोई संबंध नहीं, इन दोनों के साथ में संबंध होगा। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होता है ना आपके पास में, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसे ईआर कहते हैं बच्चे, उसके दो भाग होते हैं। एक तो होता है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एक होता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। दो भाग होते हैं ना। अब चीजों को समझना, रफ और स्मूथ। स्मूथ वाले में क्या होता है आपके पास में, ये होता है विदाउट राइबोसोम, विदाउट राइबोसोम मतलब इसके ऊपर राइबोसोम नहीं पाए जाते। और ये वाला होता है ना प्यारे बच्चे, इसे कहेंगे विद राइबोसोम, विद राइबोसोम। बात समझ आए? ये वाला क्या करेगा आपके पास में, जिस पे राइबोसोम नहीं है, ये सिंथेसिस ऑफ फैट करेगा अपने पास में। फैट का क्या करेगा बच्चे, संश्लेषण, ठीक है बच्चे। और ये क्या करेगा आपके पास में, प्रोटीन का संश्लेषण। बस बच्चे प्रोटीन का संश्लेषण करेगा। अरे हाँ है ना, वाह जी वाह, चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। आपसे पूछा गया था लिपिड। लिपिड प्यारे बच्चे एक बार फैट को ही कहा जाता है, तो फैट का संश्लेषण अगर कोई करता है तो प्यारे बच्चे वो कौन करता है, तो उसे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के नाम से जाना जाता है। गॉट it to everyone, बहुत ही बढ़िया ना बच्चे, आप सारे के सारे जुड़े रहा करो आपके पास में। चलो भाई बहुत आसान सा क्वेश्चन है, आप लोग थोड़ा सा फोकस करोगे ना बच्चे, फिर आप लोग है ना आंसर दे पाओगे सारे के सारे बच्चे, है ना। चलो जल्दी बताओ क्या होगा क्वेश्चन, है ना, बढ़िया से लेवल के लेके आता हूँ बच्चे, ऐसा नहीं कि अपने पास में कोई भी आसान आसान क्वेश्चन ले लिए और आप लोग जल्दी जल्दी से नहीं बच्चे, आपको समझना पड़ेगा क्वेश्चन को और फिर आप लोगों को आंसर देना पड़ेगा, है ना, जल्दी से समझो। अच्छा, गैस्ट्री जो होता है आपके पास में किसको डिटेक्ट करता है, और दूसरा है कि ऑल्फैक्टरी किसको डिटेक्ट करता है, ये दो चीजें आपके पास में। एक तो इस शब्द के ऊपर जाओ गैस्टेरी, और एक आपके पास में ऑल्फैक्टरी। जब गैस्टेरी की बातें करोगे तो प्यारे बच्चे बता देना ये डिटेक्ट करता है, किसको करता है? तो प्यारे बच्चे ये टेस्ट को डिटेक्ट करता है। तो टेस्ट को अगर डिटेक्ट करेगा तो ये दो ऑप्शन आप लोगों के क्या हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। बातें समझ में। अब मैंने कहा कि प्यारे बच्चे इसमें ऑल फैक्ट्री जो है आपका वो किसका पता लगाता है? प्यारे बच्चे बता देना आपके पास में गैस्टेरियर क्या होता है। प्यारे बच्चे ये आपका जो टेस्ट जो होता है, जो टेस्ट स्वाद की जो पहचान लगाते हैं आपके पास में, उसे कहा जाता है। बात समझ आए? अगर स्मेल की जो आप लोगों को स्मेल आती है, ठीक है, आप में से कहीं पे भी जा रहे हो, आप कहते हैं छी छी बड़ी गंदी स्मेल आ रही है, बड़ी अच्छी स्मेल आ रही है ना, तो ये जो स्मेल का जो पता लगाता है ना अपने पास में, इसको हम लोग कहते हैं आपका ऑल्फैक्टरी। टेस्ट का पता के लिए, टेस्ट का पता लगाने के लिए क्या होता है आपके पास में, गैस्टेररी होता है। बात समझ आए? ये बातें याद रख लेना। तो ये वाला भी नहीं होगा क्योंकि मैंने समझा दिया आप लोगों से, ये वाला ये याद रख लेना बच्चे, ये डायरेक्ट आप लोगों के ना क्वेश्चन बनता है आपके पास में ना, ये किससे संबंधित होगा, आपका स्मेल से संबंधित होगा। चलो अगला क्वेश्चन पे बढ़ जाते हैं। आपका अगला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन के सामने, जल्दी जल्दी से आप लोग इसका आंसर और बता दो, फिर है ना हम लोग जो प्यारे बच्चे आगे बढ़ते हैं। बहुत ही बढ़िया, सारे के सारे बच्चे हैं ना, अच्छे बच्चे हो। निम्नलिखित में से कौन कोशिका द्रव्य अंगों का उदाहरण नहीं है? कौन सा नहीं है प्यारे बच्चे? न्यूक्लियस आपके पास है, ध्यान देना बच्चे, साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल्स जो होते हैं उनका उदाहरण नहीं है, ये आप लोगों से पूछा गया है। प्यारे बच्चे देखो, आप लोगों को मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया था, ये वाली हमारी एक सेल है, सेल के अंदर ये वाला पोर्शन जो है ना प्यारे बच्चे, इस वाले को कहते हैं न्यूक्लियस। इस वाले को क्या कहेंगे? न्यूक्लियस कहेंगे। जो ये व्हाइट कलर का बीच वाला जो दिख रहा है ना, इसी को कहते हैं साइटोप्लाज्मा। साइटोप्लाज्मा। अब साइटोप्लाज्मा जो है ना, ये आपको कैसा दिखाई देता है प्यारे बच्चे बता देना, जेली के जैसा दिखाई देता है। इसी के अंदर क्या होते हैं प्यारे छोटे भाइयों बहनों, इसी के अंदर होते हैं सेल ऑर्गन आपके पास में, ठीक है। अब सेल ऑर्गन कौन कौन से हैं? राइबोसोम सेल ऑर्गन आपके पास में, लाइसोसोम भी है, माइटोकॉन्ड्रिया। परंतु न्यूक्लियस हमारे पास में क्या करता है, तो सेल के निर्माण में या फिर जो सेल का जो मेन पोर्शन आपके पास में ना, उसमें मदद करता है। तो आपका ये बता देना कि भाई साइटोप्लाज्मा ये लिक्विड वाले पोर्शन के अंदर भाग नहीं करता, पार्टिसिपेट नहीं करता, वो कौन सा आपके पास में ये वाला भाग है, ठीक है जी। तो न्यूक्लियस आपका क्या हो जाएगा बच्चे, राइट आंसर हो जाएगा। ध्यान देना, न्यूक्लियस को ही हमारे पास में ब्रेन ऑफ द सेल कहा जाता है, ब्रेन ऑफ द सेल. अगर कोशिका का मस्तिष्क की अगर बातें की जाए, ब्रेन ऑफ द सेल की बातें की जाए, वो आपका न्यूक्लियस ही है आपके पास में। ध्यान देना, अगर मैं कह दूं आपके पास में इसकी स्टडी को क्या कहते हैं, तो इसकी स्टडी को कहा जाता है आपके पास में, इसकी स्टडी नहीं, न्यूक्लियस की स्टडी को आ, हम लोग नहीं, यहाँ पे खोज से रिलेटेड बात करेंगे, है ना। इसकी खोज को, खोज किसने की थी, तो बच्चे इसको कहा जाता है रॉबर्ट ब्राउन। Robert Brown.
अगर इसकी खोज की बातें करें तो इसको खोज को कैरियोलॉजी के नाम से जाना जाता है। कभी ये सोचो कि पता नहीं क्या हो जाएगा। Study of nucleus is known as karyology. चलो अगला क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के स्क्रीन के सामने, जल्दी जल्दी से एक बार बता दो। यदि एक कोशिका के खाली स्थान में रखा जाता है तो कोशिका से शुद्ध, कोशिका से जल का शुद्ध प्रवाह होना और कोशिका के आयतन में कमी आना। हाँ ध्यान देना, अगर किसी सेल में से जल का शुद्ध प्रवाह होना मतलब फ्लो हो जाता आपके पास में वाटर का, प्योर वाटर का, और जैसे उसमें से फ्लो होगा कोशिका के आयतन में कमी आना, इसे क्या कहा जाता है? ये बच्चे डेफिनेशन से ही राइट आंसर पूछ लिया आपके पास में, केवल और केवल डेफिनेशन से ही क्वेश्चन पूछ लिया। और जल्दी से जल्दी इसका आंसर और बता दो क्या बनेगा, तो प्यारे बच्चे बता देना इसका आंसर क्या बनेगा, हाइपर टोनिक सॉल्यूशन बन जाएगा। बातें समझ में, जल्दी से जल्दी देख लो एक बार सारे के सारे बच्चे, अगले दो तीन क्वेश्चन और बच गए हैं। जब लट्ठे आग में जलते हैं तो कौन सी अभिक्रिया होती है? तो किसी भी चीज का जलना बचे है ना, जब कोई भी चीजें जलेगी ना तो अगर जलने वाली चीजें होती है ना उसे हम लोग क्या कहते हैं प्यारे बच्चे, उसे केमिकल कहा जाता है। क्यों कहते हैं सर केमिकल? केमिकल में देखो एक जो चीजें है अगर जलगी तो बी बनेगी, तो क्या बी से वापस ए बना सकते हैं? मतलब समझो लकड़ी को जलाया तो क्या बन गया, राख बन गई, क्या राख से लकड़ी बना सकते हैं? बोला नहीं। तो ऐसे प्रोसेस को हम लोग क्या कहेंगे, केमिकल। तो किसी भी चीज का जलना प्यारे बच्चे क्या हो जाता है, केमिकल परिवर्तन होगा। ये बातें सारे के सारे बच्चे याद रखना। फिजिकल क्या होता है? तो फिजिकल क्या होगा? तो फिजिकल होता बच्चे अगर एक वस्तु है तो एक से हमारे पास में दूसरी बन जाएगी और दूसरी से पहली बन जाएगी। मतलब हमारे पास में पानी से हमने बर्फ बना दी और बर्फ से वापस क्या बना सकते हैं, पानी बना सकते हैं। ये बात थोड़ा से याद रखने की कोशिश करना। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। आर्द्र वायु में जब लोहे की कील गल जाती है, मतलब लोहे की कील गलने का मतलब है रस्टिंग ऑफ आयरन। अरे हाँ ना, रस्टिंग ऑफ आयरन, ठीक है। जब लोहे की कील जले गल जाएगी आपके पास में, जिसका फॉर्मूला होता है F E two O three dot X H two, ये फॉर्मूला होता है रस्टिंग ऑफ आयरन। अगर लोहा गल जाएगा, अगर लोहा बिल्कुल ही गल जाता है, क्या गले हुए लोहे से आप वैसा का वैसा पाइप बना सकते हैं? बोला नहीं बनेगा। अगर नहीं बनेगा तो ऐसा परिवर्तन को ही हम लोग क्या कहते हैं प्यारे बच्चे, केमिकल चेंजेस कहते हैं। बातें समझ आए? लोहे को जंग लगने के लिए हमारे पास में ना ऑक्सीजन और नमी का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। जैसे ही लोहे को जंग लगता है तो उसके भार क्या हो जाएगा प्यारे बच्चे, बढ़ जाएगा। कमेंट करने वाले कुछ ऐसे हैं कि सर ने आंसर बता दिया, बहुत ही बढ़िया आपके पास में। तो अपना जो है एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, उसके बाद जो है एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को होमवर्क के लिए दूंगा। केक को पकाना एक रासायनिक परिवर्तन है, अंतिम क्वेश्चन है, हाँ, अंतिम क्वेश्चन है, ठीक है। केमिकल चेंजेस है, अरे हाँ ना, अगर वो केमिकल चेंजेस है तो पहले बच्चे मैंने बताया था जो केमिकल चेंजेस होगा आपके पास में, केमिकल चेंज होगा वो ए से हमारे पास में बी तो बन जाएगा, परंतु बी से ए नहीं बनेगा आपके पास में। तो इसका बच्चे अगर देखा जाए मतलब आप अपनी सामग्री को वापस नहीं पा सकते, उसी को हम लोग क्या कह देंगे आपके पास में, रासायनिक परिवर्तन कह देंगे।
ये वाली चीजों को जरा समझना, आपके पास में बातें समझ लेना बच्चे। आज थोड़ा सा समय जो है वो ज्यादा हो चुका है। अच्छा, जितना भी पीडीएफ का जो सेक्शन रहेगा आपके पास में, वो पीडीएफ का सेक्शन आप लोग यहां से ज्वाइन कर सकते हैं testbook railway वाले पोर्शन से आप लोग जाओगे वहां पे, या फिर प्यारे बच्चे science by Lalit Rajput testbook आप लोग है ना टेलीग्राम पे जाना, आप लोग वहां से भी चीजों को हासिल कर सकते हो। आज का प्यारे बच्चे अंतिम क्वेश्चन ये रहा आप लोगों की स्क्रीन के सामने, और आप लोगों का इतनी भारी संख्या में मेरे साथ में आज जुड़ने के लिए आप लोगों का तहे दिल से धन्यवाद मैं करता हूं। प्यारे बच्चे इसी मुहिम को, इन्हीं चीजों को आगे बढ़ाते रहना और इसी प्यार से साथ में आगे चलने चलते रहना। ये बात का वादा मैं जरूर कर रहा हूं कि आपका एक सिंगल क्वेश्चन प्यारे बच्चे साइंस में मैं गलत नहीं होने दूंगा। आपका बड़ा भाई होने के नाते मैं बस यही वादा कर सकता हूं। आप अपना विश्वास को ऐसे ही बनाए रखना। हम लोग फिर मिलेंगे कल सेम टाइम और सेम जगह। तब तक के लिए प्यारे बच्चे आप अपना और अपने माता पिता का ख्याल जरूर रखना, ठीक है जी। Thank you so much, have a nice day. जय हिंद, जय भारत। अपना और अपने घर वालों का बिल्कुल ख्याल रखना प्यारे बच्चे।